इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक करें। जब हार्ट तक ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचाने वाली खून की नलियों में ब्लॉकेज कुछ ज़्यादा ही हो जाता है, जो कि एंजियोप्लास्टी या किसी अन्य तकनीक से क्लियर नहीं किया जा सकता, तब Bypass surgery का उपयोग किया जाता है। Bypass surgery एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक का नाम है जिसे heartattack के ट्रीटमेंट के लिए उपयोग किया जाता है। वैसे तो ये टेक्निक बहुत ही कॉम्प्लेक्स है जिसमें कई सारे स्टेप्स इन्वॉल्व हैं और कई सारी चीज़ों का ख्याल रखा जाता है, पर एक जनरल अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं इस टेक्निक को आपके सामने थोड़ा सिंपल करके प्रेजेंट करने की कोशिश करूंगा ताकि आपको cabg यानी कि Coronary Artery Bypass Grafting या जिसे सिंपली बोलते हैं Bypass surgery आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो अब ध्यान से सुनिएगा, Bypass surgery का सीधा सा उद्देश्य होता है हार्ट तक ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पहुंचाना, ताकि जो heartattack से जो डैमेज हो रहा है हार्ट को वो रुक जाए। और इस Bypass surgery को करने के लिए डॉक्टर्स bypass graft का यूज करते हैं। तो अब आपके दिमाग में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि आखिर ये bypass graft क्या है और इसे कैसे उपयोग किया जाता है। तो अब समझिए, bypass graft एक छोटे खून की नली के टुकड़े को कहते हैं जो कि या तो पेशेंट के बॉडी से किसी पार्ट से निकाल लिया जाता है या फिर आर्टिफिशियली रूप से तैयार किया जाता है। इसका इस्तेमाल डॉक्टर्स बाईपास यानी कि एक अल्टरनेट रास्ते को बनाने में करते हैं जिससे खून को हार्ट तक पहुंचाया जा सके। इस बाईपास रूट को क्रिएट करने के लिए डॉक्टर्स ब्लॉक्ड खून की नली के शुरुआती सिरे को हार्ट से जोड़ते हैं bypass graft की मदद से, यानी कि उस खून की नली के टुकड़े से जिसे हम bypass graft कह रहे हैं उससे एक अलग रास्ता बनाया जाता है जिससे रुका हुआ खून ब्लॉक्ड नली को बाईपास करते हुए हार्ट तक पहुंच जाए और heartattack से हो रहे डैमेज को रोका जा सके। ये बिल्कुल उस तरह की सिचुएशन है जब आप एक सफ़र के दौरान बाईपास रूट को चुनते हैं, जब आपको लगता है कि ये गांव से जाने वाला आम रास्ता शायद भीड़ भाड़ से भरा हो सकता है और शायद आप वहां से न निकल पाएँ। कई केसेस में इस तरह की बाईपास ग्राफ्टिंग एक से ज़्यादा भी की जाती है, जो कि डिपेंड करता है कि कितनी कोरोनरी आर्टरी यानी कि कितनी खून की नलियों में ब्लॉकेज है। और ऑपरेशन के बाद व्यक्ति को आइसोलेशन वार्ड में शिफ्ट करके प्रॉपर केयर के साथ रखा जाता है और कुछ दिनों के अंदर व्यक्ति रिकवर होकर नॉर्मल लाइफ की तरफ बढ़ने लगता है। तो ये थी वो इंपॉर्टेंट जानकारी जो मैं Bypass surgery के बारे में आपके साथ शेयर करना चाहता था। I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो किसी भी तरह हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, ताकि वीडियो जानकारी दे सके उन लोगों को जो Bypass surgery के बारे में जानना चाहते हैं। और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाकर ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि इस तरह के वीडियो नोटिफिकेशंस आपको आगे भी मिलते रहें। तो आज के लिए कुछ इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।